Welcome back to my YouTube channel paper hacker. आज के इस वीडियो में देखेंगे जो भी छात्र जो भी छात्र B.Sc (3rd) Year में है उनके लिए हम लेके आए Botany का फर्स्ट paper 2022 में आने वाले प्रश्न, आने वाले प्रश्न। आप इन क्वेश्चनों को याद करके 85% प्लस लाएंगे, मतलब कि 85% आप टॉप करने वाले हैं 2022 में। याद रखना, टॉप करेंगे आप अपने यूनिवर्सिटी में। जो क्वेश्चन मैं आपको बता रहा हूं इन क्वेश्चनों को पढ़ लेना, बाकी एक भी क्वेश्चन मत देखना एक्स्ट्रा, कुछ और मत पढ़ना। मैं भी बोल रहा हूं मत पढ़ना, मैं जो बता रहा हूं वही पढ़ लो, ठीक है। आप यूपी के किसी भी यूनिवर्सिटी से हैं, यूपी की आल यूनिवर्सिटी के लिए, यूके उत्तराखंड की आल यूनिवर्सिटी के लिए इंपॉर्टेंट question है, इससे बाहर कुछ नहीं जाएगा। बिहार के इंपोर्टेंट, बिहार की आल यूनिवर्सिटी के लिए important question है ये, यहां से बाहर कुछ नहीं आने वाला। जो मैं कह रहा हूं वही क्वेश्चन पढ़ लो, बाकी कुछ नहीं पढ़ना है, ठीक है। अब यहां देखो कह रहा है गेहूं, चावल और गन्ना की उत्पत्ति, ठीक है, और कृषि व उनके उपयोग के बारे में। देखो पहला क्वेश्चन है गेहूं की खेती कैसे की जाती है, आप ये याद करोगे। चावल की खेती कैसे की जाती है जिसे धान कहा जाता है, उसकी खेती, उसका उपयोग के बारे में, और गन्ना की खेती के, इन तीन में से या तो गेहूं की पूछेगा या फिर चावल की या फिर गन्ना की, ये पूछता है। इन तीन में से एक की खेती के बारे में पूछता है और 100% ये क्वेश्चन एग्जाम में आता है। आप इस क्वेश्चन को रट लेंगे, रट, मैं आपको बोल रहा हूं रट के जाना, इन क्वेश्चनों को रट के, गेहूं के, चावल के और गन्ना की खेती के बारे में। दूसरे क्वेश्चन पर टिक लगाएंगे, सह संबंध का अर्थ क्या होता है, मतलब सह संबंध किसे कहते हैं, और गुणांक की व्याख्या के सामान्य नियम बताने हैं, गुणांक के जो व्याख्या है उसके सामान्य नियम के बारे में याद करना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है बाष्पशील तेल क्या होता है, बाष्पशील तेल की परिभाषा को देख लेना है, ठीक है। पौधों के संरक्षण पर एक नियम, मतलब पौधे जो कटाव हो रहा है, पौधे जो कट रहे हैं, ठीक है, वनों का कटाव हो रहा है, उनका संरक्षण आप किस तरीके से करेंगे, एक निबंध आपको याद करना चाहिए, ठीक है। अफीम के बारे में पढ़ लेना, मोस्ट इंपोर्टेंट है। अफीम की खेती कैसे की जाती है, मोस्ट इंपोर्टेंट है अफीम, ठीक है। और उसके बाद में नीचे हम इसको क्वेश्चन को देखेंगे, मेलिसो पेलिनोलॉजी जो होता है इसको आप पढ़ेंगे, ठीक है। और परागकणों के जीवन, परागकणों के जीवन और अंकुरण के बारे में आप याद करेंगे, परागकण के जीवन के बारे में ये याद, मॉड इसको उसको छोड़ दीजिए, यहां पढ़ेंगे। देखो ये बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, काई वर्ग परीक्षण किसे कहते हैं, काई वर्ग परीक्षण मोस्ट इंपोर्टेंट है, आप इसको रट लेंगे। परागकण आकार की के बारे में आप याद करेंगे, ये मोस्ट इंपोर्टेंट है, ठीक है, मार्फोलॉजी बोलते हैं। औषधि वाले पौधे जैसे कि नीम है, अर्जुन है, ये औषधि वाले पौधे होते हैं, इनका वर्णन करेंगे। कम से कम 4 से 5 पौधों के नाम, उनके वैज्ञानिक नाम, बॉटनिकल नाम, वो सब याद कर लेना। मसाले वाले पौधों के नाम याद कर लेना, 4 से 5 मसाले वाले पौधों के बारे में याद करेंगे, मोस्ट इंपोर्टेंट है ये, ठीक है। उसके बाद में आता है नीचे हम याद करेंगे हॉट, देखो हॉट स्पॉट क्या होता है, हॉट स्पॉट के बारे में पढ़ेंगे, ये मोस्ट इंपोर्टेंट है, ये मोस्ट इंपोर्टेंट है, हॉट स्पॉट के बारे में पढ़ के जाएंगे, ठीक है, ये मोस्ट इंपोर्टेंट है। उसके बाद में है दलीय फसलों के जैविक घटक के बारे में। तो दलीय फसलें हैं, मतलब जो दालें होती हैं उनके जैविक महत्व क्या है हमारे लाइफ में, ठीक है, वो देखना है, जैसे कि प्रोटीन वगैरह देती हैं, ये सब कुछ। उसके बाद में है देखो मैग्रोस क्या होते हैं आप इसको पढ़ेंगे, मैग्रोस हो सके तो पढ़ लेना, वरना छोड़ देना, कोई दिक्कत नहीं। उद्भव केंद्र के बारे में पढ़ लेना, ये मोस्ट इंपोर्टेंट है। नारियल तेल के बारे में और उनके उपयोग के बारे में, नारियल तेल और उनके उपयोग के बारे में पढ़ लेना है, ठीक है। और तेल प्रदान करने वाले पौधे कौन-कौन से हैं, तेल कौन-कौन से पौधे प्रदान करते हैं, तेल प्रदान करने वाले पौधों के बारे में पढ़ेंगे। पादप विभिन्नता केंद्र, जो भिन्नता केंद्र होते हैं उन पर निबंध, पादप भिन्नता केंद्र पर निबंध आपको याद कर लेना है, ये मोस्ट इंपोर्टेंट है, ठीक है। भिन्नता केंद्र के बारे में पढ़ के जाएंगे। और ये होता है, देखो आप ये देख रहे हैं पेय पदार्थ का वर्णन, मतलब पेय पदार्थ कौन-कौन से हैं। पेय पदार्थ दो प्रकार के होते हैं, एक होता है पेय पदार्थ, एक होता है अपेय पदार्थ, ठीक है। अल्कोहलिक और नॉन अल्कोहलिक, इन दोनों को अच्छी तरीके से पढ़ लेना, ये मोस्ट इंपोर्टेंट को है, मोस्ट पर लगा लेना, मोस्ट इंपोर्टेंट है। रेशा, देखो रेशे क्या होते हैं, रेशे प्रदान करने वाले पौधों का वर्णन कर देना है। रेशे प्रदान करने वाले पौधे कौन कौन से, जैसे कि नारियल है, कपास है, जूट है, ये तीन पौधे हैं। इन तीनों पौधों के बारे में अच्छी तरीके से याद कर लेना, ये मोस्ट important question है, 100% हर यूनिवर्सिटी में पूछा जाता है। इस क्वेश्चन को आप रट लेंगे। भारत के देखो भारत के प्रमुख राष्ट्रीय उद्यान का वर्णन कर देना है। भारत के प्रमुख राष्ट्रीय उद्यान कौन-कौन से हैं, जिसे हम नेशनल पार्क बोलते हैं, और बॉटनिकल पार्क के बारे में याद, बॉटनिकल गार्डन से कहते हैं, ये पढ़ लेना है। भारत में बॉटनिकल गार्डन, ये भी आपको पांच, चार से छह याद करना है, ये भी पांच से छह आपको याद करना है, ठीक है, बॉटनिकल गार्डन के नाम। बहुलक किसे कहते हैं, देखो एक होता है जैविक, जैविक संख्यांकी के क्या होती है, जैविक संख्यांकी के बारे में पढ़ेंगे, और मध्य मध्यिका बहुलक मोड किसे कहते हैं, मीडियम मैन के बारे में पढ़ेंगे, मोस्ट इंपोर्टेंट है, ठीक है। उसके बाद में इस क्वेश्चन पर टिक लगाएंगे जिसे कहते हैं फीड जीन बैंक। तो फीड जीन बैंक की परिभाषा को अच्छी तरीके से पढ़ लेंगे। और मानक विचलन क्या होता है, मानक विचलन को एसडीवी बोलते हैं, स्टैंडर्ड डिवीजन बोलते हैं इसको, विचलन अच्छी तरीके से पढ़ के जाएंगे। जीन बैंक क्या होता है, इसकी परिभाषा ये शॉर्ट में पूछता है, अफीम मैं ऊपर बता चुका हूं। क्रियो बैंक क्या है, ये मोस्ट इंपोर्टेंट है। और देखो यह कह रहा है फसली पौधों का घरेलू कण एवं पुनर्स्थानांतरण क्या होता है, ये आप याद करेंगे, घरेलू कण क्या होता है पौधों में। और पादप देखो पादप संबोधन का संरक्षण, देखो प्लांट सम, जो संबोधन संरक्षण, इसको सोलो संरक्षण मैंने ऊपर बता रखा है। मानक त्रुटि के बारे में पढ़ लेना, मोस्ट इंपोर्टेंट है। पॉलिनोलॉजी क्या होता है आप इसको पढ़ेंगे, ठीक है। और वेट लॉस्ट क्या होता है इसको छोड़ देना। सतत विकास क्या है, मोस्ट इंपोर्टेंट है, सतत विकास को पढ़ेंगे। और आंकड़ों का संग्रह एवं संरक्षण किस प्रकार से होता है, आंकड़ों का संग्रह प्लस संरक्षण किस प्रकार से होता है, ये पढ़ेंगे। ये थे मोस्ट important question 2022 में आने वाले क्वेश्चन है, ठीक है। आप इन क्वेश्चनों को पढ़ना है, बाकी कुछ नहीं पढ़ना है, एक भी क्वेश्चन मत देखना एक्स्ट्रा, और 85% प्लस लेके आओगे आपको कुछ भी हो जाए, इन टॉप करना है आपकी 2022 में, समझ रहे हो, किसी को फेल नहीं होना है। चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, बेल आइकन को प्रेस कर देना। Thank you.